अगर आपका बजट कम है और आप अपने घर की इंटीरियर वॉल्स को पेंट करना चाहते हो तो ये वीडियो पूरा देखें, क्योंकि आज हम ऐसी पॉपुलर ब्रांड के Cheap Interior Paint के बारे में बात करेंगे जो कि सस्ता भी है और वो पुराने डिस्टेम्पर जो कि सीमेंट बेस्ड आता है उससे कहीं गुना बेहतर और वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रतीक और स्वागत है आप सबका मेरी चैनल civil engineering forum में। तो वो पेंट जिसके बारे में आज हम डिटेल में बात करने वाले हैं वो है Asian Paints का tractor emulsion. तो बेसिकली हम इस पेंट के बारे में सभी नेसेसरी डिटेल्स देखेंगे, जिसमें इन्हें लगाने के benefits, technical features, cost, life, फिर वारंटी, ये सभी चीज़ें देखेंगे। और फिर लास्ट में हम इसके सभी फीचर्स यानी कि इसकी सभी कैरेक्टरिस्टिक्स को पाँच में से रेटिंग्स देंगे, बेस्ड ऑन which आप यह तय कर पाओगे कि आपकी रिक्वायरमेंट कंसिडर करते हुए आपको यूज़ करना चाहिए कि नहीं। तो बिना आपका टाइम वेस्ट किए अब हम जल्दी से शुरू करेंगे इस प्रोडक्ट के डिस्क्रिप्शन से। तो ये घर के इंटीरियर में लगाने वाला वॉल पेंट है जो कि वाटर बेस्ड यानी कि जो वाटर को एज अ सॉल्वेंट ट्रीट करता है लगाने से पहले, जिसमें पानी मिक्स किया जाता है। ये हमें एक स्मूथ फिनिश प्रोवाइड करता है। ये एक्चुअली एक डिस्टेम्पर पेंट का रिप्लेसमेंट है। डिस्टेम्पर यानी कि वो जो सस्ते वाले पुराने पेंट्स आते थे सीमेंट बेस्ड, जो कि चौक, लाइम और पिगमेंट से बनते थे, जिसकी वॉल्स पे अगर आप हाथ लगाते हैं तो वो थोड़ा पाउडर जैसी फील आती है हमें। तो ये पेंट इसका रिप्लेसमेंट है और ये emulsion paint में इकोनॉमी मेंटेन करता है, मतलब कि एक सस्ता वाला प्लास्टिक पेंट है। ये इंटीरियर वॉल्स और सीलिंग में इस्तेमाल होता है। इसमें पेंट को ड्यूरेबल रखने के लिए और बढ़िया फिनिश के लिए एक्रेलिक इस्तेमाल किया गया है। अब हम वन बाय वन इनके सभी प्रोडक्ट फीचर्स देखेंगे, जिसमें सबसे पहला है स्मार्ट अपग्रेड। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये पेंट जो है वो पुराने डिस्टेम्पर का रिप्लेसमेंट है। ये पेंट सीमेंट बेस्ड पेंट नहीं है जिसमें वो पाउडर जैसी फील आती है, पाउडर निकलता है हाथ लगाने पे, तो इस तरह का पेंट नहीं है। ये प्लास्टिक पेंट है, इमल्जन कैटेगरी का है। पर इसका जो कॉस्टिंग है वो डिस्टेम्पर पेंट के मुकाबले इतना ज़्यादा नहीं है। और दूसरी चीज़ ये कि हमें 1.5 टाइम्स तक ज़्यादा कवरेज देगा डिस्टेम्पर के मुकाबले। तो इसीलिए अल्टीमेटली अगर आप देखोगे तो ये डिस्टेम्पर पेंट के मुकाबले कई गुना बेहतर है। फिर दूसरा पॉइंट है फिनिशिंग। तो ये पेंट सूखने के बाद हमें एक स्मूथ matt finish मिल जाती है, जो कि एक डिसेंट तरीके से लाइट को रिफ्लेक्ट करता है। फिर चाहे हम इसको घर में लगा रहे हैं या फिर ऑफिस में या फिर शॉप में, हमें एक प्रीमियम फील मिलेगी इससे। फिर फिनिशिंग के बाद हम बात करेंगे इनके कलर शेड्स की। तो एज ऑलवेज Asian Paints की कलर शेड्स और कलर वेराइटीज़ में हमेशा से ही मोनोपोली रही है। इसमें हमें 1600 प्लस कलर शेड ऑप्शंस मिल जाते हैं। पर देखिए Asian Paints की जो हायर कैटेगरी वाली पेंट्स है, जैसे कि एपकोलाइट और रॉयल सीरीज़, रॉयल सीरीज़ में क्या है कि हमें वो सब्यसाची मुखर्जी वाली डिज़ाइनर पैलेट भी मिल जाती है, तो मतलब उससे हम इसके कलर शेड्स को कंपेयर नहीं कर सकते हैं। पर फिर भी ये 1600 प्लस कलर शेड्स को हम बढ़िया बोल सकते हैं। It is okay. हमें जो भी कलर शेड कलर कॉम्बिनेशन चाहिए वो इसमें से हम सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट हम बात करेंगे इसकी वॉशेबिलिटी के बारे में, मतलब कि ये पेंट कितनी हद तक वॉशेबल है।
अगर इस पर कोई दाग धब्बे लग जाते हैं तो क्या हम इसको वॉश करके क्लीन कर सकते हैं? तो देखिए दोस्तों, ये पेंट आप दो से तीन बार तक वॉश कर सकते हैं। उसके बाद क्या है कि ये पपड़ी बनना शुरू हो जाएगा। तो इसीलिए ये पेंट जो है वो मतलब हम मीडियम वॉशेबल बोल सकते हैं, लो भी नहीं और हाई भी नहीं, एक मीडियम वॉशेबल पेंट है। कम से कम दो बार तो आप इसको वॉश कर ही पाओगे। तो इस रेंज में मतलब मीडियम वॉशेबिलिटी प्रोवाइड करने वाला ये एक ही पेंट है Asian Paints का tractor emulsion. बाकी कोई भी ब्रांड आप कंपेयर कर लो, आपको वॉशेबिलिटी वहाँ पे नहीं मिलेगी। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसके वीओसी कंटेंट यानी कि वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड के कंटेंट के बारे में। तो यहाँ पे एनवायरमेंटल नॉर्म्स और हमारी हेल्थ कंसीडर करके ये जो कंटेंट है वो कम से कम रखा गया है। तो इसीलिए ये एनवायरनमेंट और हमारी हेल्थ के लिए बिल्कुल मतलब हानिकारक नहीं है, क्योंकि ये पेंट इसके साथ साथ लीड फ्री भी है। तो अगर आप हेल्थ को लेके मतलब कंसर्न है तो आप डेफिनेटली ये पेंट प्रीफर कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है इसका कवरेज। तो अगर आप ये पेंट लगाते हैं तो इसका एक लीटर पेंट दो कोट लगाने पे 130 स्क्वायर फीट तक एरिया कवर करेगा। तो बेस्ड ऑन दिस आप ये डिसाइड कर सकते हैं कि आपको कितने लीटर पेंट खरीदना है। इसका एक litre paint 130 square feet area cover करेगा और वो भी दो कोट पे। और क्वांटिटी निकालने के बाद आपको मतलब कितनी बकेट्स ऑर्डर करनी है, तो उसके लिए आपको ये जानना है कि इसके अवेलेबल पैकिंग्स कितने मार्केट में अवेलेबल है। तो दोस्तों ये आपको मार्केट में one litre, four litre, ten and twenty litre के पैक्स में आराम से मिल जाएगा। और फिर आता है इसका कॉस्ट। तो ये पेंट आपको मार्केट में तकरीबन तीन हज़ार रुपये में मिल जाएगा बीस लीटर के पैक में। और फिर कॉस्टिंग के बाद हम इसकी ड्यूरेबिलिटी की बात करेंगे। तो अगर आपके घर में कोई लीकेजेस नहीं है, नमी दिखाई नहीं पड़ रही, क्रैकिंग्स नहीं है, या फिर मतलब एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस नहीं है, तो ये पेंट कम से कम पाँच साल तो टिकेगा ही टिकेगा। तो मतलब ये पाँच साल की ड्यूरेबिलिटी बहुत बढ़िया हम बोल सकते हैं इस कैटेगरी वाला, इस रेंज के पेंट में। तो अब लास्ट में जैसा कि मैंने बताया था, लास्ट में हम इन सभी फीचर्स को, इन सभी कैरेक्टरिस्टिक्स को रेटिंग देंगे। तो एट फर्स्ट हम बात करेंगे इसकी फिनिशिंग की। तो यहाँ पे इसकी स्मूथ matt finish जो है उसको मिल जाता है four out of five star based on customer reviews and our experience. मैं इसको यहाँ पे four out of five star दे रहा हूँ। नेक्स्ट हम रेटिंग देंगे इनकी शेड वेराइटीज़ को। तो कंसिडरिंग दिस बजट, ये बजट और ये रेंज कंसिडर करके मैं इसको four out of five star दे रहा हूँ शेड वेराइटीज़ के मामले में, क्योंकि यहाँ पे sixteen hundred plus colour shades, जो कि ये एक अच्छी मतलब बढ़िया कलर वेराइटी है। पर ये लो बजट रेंज में अगर हम दूसरी ब्रांड वाले पेंट्स को कंपेयर करें, जैसे कि ड्यूलक्स प्रॉमिस इंटीरियर, तो मतलब उसकी जो शेड वेराइटीज़ है वो वहाँ पे हमें three thousand plus colour shade options मिल जाते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे इसे मिल जाता है comparatively four out of five star. Next हम बात करेंगे इसकी लाइफ या फिर वारंटी की। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे इसकी जो कम से कम लाइफ मैंने आपको दिखाई, जिसके बारे में हमने ऑलरेडी बात कर ली, वो है पाँच साल। तो ये एक बहुत बढ़िया मतलब लाइफ स्पान हम बोल सकते हैं कोई भी मीडियम बजट पेंट का।
पर क्योंकि कंपनी ने यहाँ पे वारंटी के बारे में कोई बात नहीं की, वारंटी को लेकर के कोई क्लेम नहीं कर रही कंपनी यहाँ पे, तो इसीलिए यहाँ पे इसका एक स्टार निकल जाता है, इसे मिल जाता है four out of five star. अगर ये हमें एक या दो साल की भी वारंटी दे देती तो हम मैं इसे दे देता फाइव स्टार। माना कि यहाँ पे वारंटी की रिक्वायरमेंट नहीं है, ये पेंट बहुत बढ़िया है, इसकी ब्रांड वैल्यू भी अच्छी है, Asian Paints का ट्रस्ट है, तो आपको ये कंसिडर करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। नेक्स्ट हम रेटिंग देंगे इसकी वॉशेबिलिटी को। माना कि ये पेंट जो है वो दो से तीन बार ही हम इसे वॉश कर सकते हैं, तो कम से कम चलिए दो बार इसे वॉश कर सकते हैं, पर इस कैटेगरी वाले दूसरी ब्रांड का जो पेंट है वो बिल्कुल वॉशेबल नहीं है, तो इसीलिए यहाँ पे इसे मिल जाते हैं four out of five star. और फिर अगर हम रेटिंग दें इसके कॉस्टिंग को तो यहाँ पे इसे मिल जाते हैं four out of five star, क्योंकि ये थ्री थाउजेंड रुपीज़ थोड़ा मुझे ज़्यादा लगता है एज़ कंपेयर टू ड्यूलक्स और बर्जर पेंट। इस कैटेगरी वाले पेंट जो है वो मतलब ड्यूलक्स बर्जर पेंट में थोड़े सस्ते मिल जाते हैं, तो इसीलिए यहाँ पे इसे मिल जाता है four out of five star. और लास्ट में कंसिडरिंग एवरीथिंग, इसका cost, washability, life, warranty, shade variety, इसकी फिनिशिंग, ये सभी चीज़ें कंसिडर करके हम लास्ट में वैल्यू फॉर मनी रेटिंग देंगे, बेस्ड ऑन विच आप यह तय कर सकते हैं कि आपको ये पेंट यूज़ करना चाहिए कि नहीं। तो देखिए दोस्तों, अगर मुझसे पूछा जाए तो इस पेंट को मैं एक्सीलेंट बोलूँगा, तो इसलिए इसे मिल जाते हैं four out of five star. हालांकि इसे फ्लॉलेस हम नहीं बोलेंगे, वरना इसको मैं five out of five star rating दे देता। इसका प्लस पॉइंट मेन ये है कि इस कैटेगरी में हमें वॉशेबल पेंट मिल जाता है, मीडियम वॉशेबल, पर इसका कॉस्टिंग थोड़ा सा ज़्यादा है और कलर शेड वेराइटीज़ कंपेरेटिवली थोड़ी सी कम है as compare to other brands. पर four out of five star is also not bad, इसे हम एक्सीलेंट कैटेगरी का पेंट बोल सकते हैं। अगर आप इसको लगाने की सोच रहे हैं तो आप डेफिनेटली इसे प्रीफर कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा, और अगर ऐसा है तो इसे लाइक कर दीजिए और मेरी चैनल civil engineering forum को सब्सक्राइब ज़रूर करें। This is all for today, thank you for watching.